जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अभिषेक बच्चन को अपना जॉनर मिल गया है। काफ़ी समय तक इंडस्ट्री में काम करने को लेकर नेपोटिज्म का ठप्पा और कंट्रोवर्सीज के बीच में रहने के बाद फाइनली अभिषेक बच्चन अब ऐसी मूवीज़ को लेकर आ रहे हैं जिनमें कि ना सिर्फ वो अच्छे लग रहे हैं बल्कि उनके काम को सराहा भी जा रहा है। कुछ समय पहले ऐसी ही दसवीं मूवी आई थी, web series into the shadows आई थी, ब्रीथ इनटू the shadows आई थी, और अब फाइनली एक और ऐसी मूवी निकल कर आई है जिसका कि नाम है Ghoomer. Ghoomer घूमो रे घूमो रे वाला Ghoomer नहीं, बल्कि एक ऐसी मूवी है जिसको कि देखकर आप लिटरली सोचने मजबूर हो जाएंगे अपनी ज़िंदगी के बारे में कि भाई क्या कुछ है। दरअसल ज़िंदगी में कई मौके आते हैं जब हम हिम्मत हार कर बैठ जाते हैं, लेकिन यही वो पल होते हैं जब हमें खुद को पुश करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। ऐसा ही कुछ आपको अभिषेक बच्चन और सयामी खेर की नई मूवी Ghoomer से सीखने को मिलने वाला है। प्रेरणा और लगन की कहानी से भरपूर इस फिल्म को देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा। सयामी का तो मैं वैसे भी काफ़ी बड़ा फ़ैन हूँ, काफ़ी अंडररेटेड एक्टर हैं, लेकिन इनका काम इतना ज़्यादा सराहनीय है कि आप लंबे समय तक इनका नाम इंडस्ट्री में सुनने वाले हैं। मूवी की कहानी की बात करें तो Ghoomer की कहानी अनीना नाम की एक यंग लड़की की है। अनीना का किरदार यहाँ पर निभाया है सयामी ने। अनानी क्रिकेट खिलाड़ी है और भारत की नेशनल विमेंस क्रिकेट टीम में खेलने का सपना देखती है। सब कुछ सही चल रहा होता है जब अचानक एक हादसे में उसका दायां हाथ चला जाता है। उसके क्रिकेट खेलने का सपना टूट चुका है और अब वो मर जाना चाहती है। फिर अनीना के दरवाजे पर पद्म सिंह सोढ़ी उर्फ पैडी सर, मतलब कि अभिषेक बच्चन नाम का एक शख्स दस्तक देता है। पैडी एक पूर्व क्रिकेटर है जो दुनिया और अपनी ज़िंदगी से नाराज़ है, साथ ही शराबी भी है। पैडी के साथ मिलकर अनीना अपनी ज़िंदगी को दूसरा चांस देती है। Ghoomer की कहानी असल ज़िंदगी की एथलीट से काफ़ी हद तक प्रेरित है। इस एथलीट ने अपने हाथ के साथ हुए हादसे के बाद भारत के लिए दो ओलंपिक मेडल जीते। यहाँ डायरेक्टर आर बाल्की ने बिना देरी किए दर्शकों को अनीना की ज़िंदगी से सब कुछ रूबरू करवा दिया। फिल्म की कहानी जज्बे और हमदर्दी से भरी हुई है। आप इसमें अनीना के स्ट्रगल को देखते हुए परेशान होते हैं तो उसकी मेहनत पर आपका दिल भी खुश होता है, लेकिन फिल्म में किसी भी पल अनीना को मजबूर नहीं दिखाया गया है और ये देखना काफ़ी अच्छा रहा। और ये मतलब समझिए, जैसे तरीके से हम लोग दूसरी तरफ अगर बात करें तो अभिषेक बच्चन के बारे में बात करती है। पैडी के हाल को देखकर आपका दिल काफ़ी दुखेगा। अभिषेक बच्चन ने इस फिल्म में काफ़ी अच्छा काम किया है। उनका लुक, उनका अंदाज़ तो अच्छा है ही, साथ ही आ, कभी जीत का स्वाद ना चखने पर जो मोनोलॉग उन्होंने दिया है वो आपके अंदर एक मतलब बिल्कुल टीस पहुंचाएगा दिल को कि यार सही में यही होता है। आपकी आंखें भी नम हो जाएंगी। कुछ बढ़िया सीन्स में से एक दिवाली वाला सीन भी है जिसमें पैडी बने अभिषेक अनीना बनी सयामी की लिमिट को पुश करते हैं। एक और ऐसा ही सीन है जिसमें अभिषेक अपनी धूल खा रही क्रिकेट जर्सी और ख़राब हो रहे जूतों को दोबारा पहनकर अनीना को देखने की तैयारी करते हैं। इन सभी सीन्स को काफ़ी अच्छे से निभाया गया है अभिषेक बच्चन के द्वारा और उनकी परफॉर्मेंस कहीं भी डगमगाती हुई नहीं दिखी।
डायरेक्टर आर बाल्की आपको इमोशनल करने में भी कहीं नाकाम नहीं होते हैं। फिल्म की लीडिंग लेडी saiyami kher ने अपना काम काफ़ी अच्छे से किया है। एक हाथ खो चुकी लड़की के इस रोल को करना बेहद मुश्किल रहा होगा और सयामी की मेहनत पर्दे पर साफ तौर पर झलकती है। हर बार गिरना, गिरकर उठना, दोबारा से नई शुरुआत करना, इन जैसी चीज़ों को देखकर आप सयामी से प्रेरित होंगे ही। मेरे पर्सनल फेवरेट, अ, सीन वो है जब अनीना के एक्सीडेंट के बाद उसका दोस्त जीत, मतलब कि अंगद बेदी, अपने प्यार का इजहार उससे करता है और वो गुस्से में उसे भगा देती। अनीना कहती है कि मेरी हालत पर दया खाकर तो खुद को हीरो समझना चाहता है और ये मुझे गंवारा नहीं। वो नहीं चाहती कि कोई उसे बेचारा समझे। फिल्म में अनीना की दादी का रोल शबाना आजमी ने निभाया है। वो एक स्ट्रांग बच्ची की स्ट्रांग और समझदार दादी बनी जो उसके सपने पूरा करने में उसका साथ देती, साथ ही उसके स्कोर को भी टैली करती। शबाना का काम इस फिल्म में बढ़िया है। अंगद बेदी अनीना के बॉयफ्रेंड जीत के रोल में है, काफ़ी अच्छे लगे। उनका काम भी तारीफ के लायक है। एक्ट्रेस इवांका दास ने छोटा लेकिन काफ़ी दमदार रोल किया है। आ, उन्हें स्क्रीन पर देखना मज़ेदार था। ये स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म काफ़ी बढ़िया है जिसे एक चांस तो आप बिल्कुल दे सकते हैं। और अभी इस समय वैसे भी काफ़ी बड़ी-बड़ी मूवीज़ लगी हुई हैं, ऐसे में ये एक छोटी सी मूवी आपका दिल ज़रूर जीत लेगी। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।